2022 विधानसभा चुनाव को लेकर सभी पार्टियाँ तैयारियों में जुटी हैं, तो वहीं आम आदमी पार्टी विधानसभा चुनाव के टिकट बंटवारे में आगे चल रही है। आम आदमी पार्टी ने uttarakhand के 32 विधानसभा में प्रभारी नियुक्त कर दिए, जो कि आने वाले विधानसभा चुनाव में विधानसभा का चुनाव लड़ेंगे। हालाँकि अभी कांग्रेस और बीजेपी ने टिकट को लेकर अपने पत्ते नहीं खोले। आम आदमी पार्टी के प्रदेश प्रभारी दिनेश मोइनिया ने बताया कि विधानसभा प्रभारियों को चुनाव लड़ने के लिए समय दिया गया है ताकि वो जनता के बीच जाकर अपनी बातें रख सकें। साथ ही उन्होंने कहा कि जल्द ही 70 विधानसभा सीट पर विधानसभा प्रभारी नियुक्त किए जाएंगे।
देखिए, हमारा ये मानना है कि किसी भी प्रत्याशी को चुनाव प्रचार में जाने के लिए कम से कम तीन महीने जरूर मिलने चाहिए, क्योंकि जिससे अच्छी तरह से प्रत्याशी को जनता और जनता प्रत्याशी को समझ सके। जब प्रत्याशी को तीन महीने का टाइम मिलता है तो वो घर घर जाता है, पार्टी की नीतियाँ, अपना विजन उस प्रदेश के लिए, उस क्षेत्र के लिए अपना जो समझ है वो जनता के बीच में रख पाता है। लेकिन जो ट्रेडिशनल पार्टियाँ वो केवल पंद्रह दिन पहले टिकट देती हैं, जिससे ना तो वो प्रदेश घूम पाता है, ना प्रदेश की उस क्षेत्र की समस्याएँ समझ पाता है, ना उसका सॉल्यूशन क्षेत्र के लोगों को बता पाता है।